रायबरेली उत्तर प्रदेश के उप मुख्यमंत्री दिनेश शर्मा एक दिवसीय दौरे पर आज रायबरेली पहुंचे, जहां उनका काफिला पहले तो P W D guest house में रुककर शिक्षा विभाग के अधिकारियों से बात की गई। उसके बाद उनका काफिला शहर के सुपरमार्केट में जनता के बीच एक सी ए के समर्थन में एक जनसभा को संबोधित करते हुए जहां सी ए और एन आर सी पर लोगों से समर्थन मांगा, वहीं शब्द रूपी बाण से कांग्रेस पर भी जमकर हमला बोला और कहा कि कांग्रेस ने पिछले सत्तर सालों से देश को लूटने का काम किया है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जनता के हित की बात करते हैं, जनता के हित में निर्णय लेते हैं, तो कांग्रेस के लोग देश में रह रहे लोगों को बरगलाने का काम करते हैं। देखने वाली बात तो यह रही कि रायबरेली से कांग्रेस की सदर विधायिका व बाहुबली अखिलेश सिंह की पुत्री अदिति सिंह का बीजेपी प्रेम देखने को मिला। विधायिका डिप्टी सीएम से मुलाकात करने P W D guest house पहुंची। वहीं एम एल सी दिनेश सिंह, भाई राकेश सिंह की भी गाड़ियां पदयात्रा में भारी भीड़ के बीच देखने को मिली। आपको बता दें कि आज रायबरेली पहुंचे उत्तर प्रदेश के उप मुख्यमंत्री एवं रायबरेली प्रभारी दिनेश शर्मा ने जहां एन आर सी को लेकर रायबरेली की जनता से समर्थन मांगा, वहीं जिला कार्यालय सुपरमार्केट से घंटाघर होते हुए अस्पताल चौराहा तक पैदल यात्रा करके लोगों से सी ए ए और एन आर सी पर समर्थन मांगा। डिप्टी सीएम के पैदल यात्रा कार्यक्रम में जिले के बीजेपी विधायक, एम एल सी व पार्टी कार्यकर्ता कार्यक्रम में मौजूद रहे। रायबरेली से ब्यूरो हर्षित द्विवेदी के साथ ललित तिवारी की रिपोर्ट।
नागरिक संशोधन बिल के संदर्भ में आज एक आपने देखा जनसभा का आयोजन है और इसके बाद आम नागरिकगण विभिन्न धर्मों से, जातियों से, संप्रदायों से हैं, वो एक नागरिक संशोधन बिल के संबंध में पैदल मार्च का आयोजन भी कर रहे हैं।
हम्म ए, रुको। अरे रुको। ए,
जाहिर सी बात है कि देश की एकता, सौहार्द और समन्वय के लिए आवश्यक है नागरिक संशोधन बिल। ये आज पूरा देश देख रहा है। कुछ चंद तत्वों के द्वारा जिस प्रकार की भ्रांति फैलाई गई थी और उसकी वजह से ना चाहते हुए भी कुछ जगहों पर हिंसा हुई, उसका कारण दुष्प्रचार था और दुष्प्रचार का मुख्य बिंदु ये था कि जानकारी का अभाव के कारण लोग कहीं कहीं पर प्रदर्शनों में शामिल होने लगे।
हाथ थोड़ा दूर करो उधर।
तो हमारा नागरिक संशोधन बिल के संदर्भ में जन जागरूकता अभियान का मकसद यही है कि हम लोगों को वास्तविकता बताएं कि आखिर वास्तव में नागरिक संशोधन बिल के लाभ क्या हैं और ये किन लोगों के लिए है।
इसका किसी से नुकसान कहीं नहीं होने वाला है। तो ये हम लोग जगह जगह पर मार्च के द्वारा, जनसभाओं के द्वारा, लोगों के वहाँ घर घर जाकर, डोर टू डोर उनसे मिलकर नागरिक संशोधन बिल के बारे में बता रहे हैं, जिससे जो पूरे देश में व्यापक रूप में दुष्प्रचार किया गया था, आ, उसके जवाब में हम बता सकें कि वो नागरिक संशोधन बिल के संबंध में कोई भ्रांति किसी को नहीं रहनी चाहिए।
मंत्री जी, जन जागरण रैली की बात की गई, आप अगर आपको लगता है कि इतना कारगर साबित होगा?
सर, ये जो जो विपक्ष ये कर रहा है इस तरह का भ्रामक, इसमें आपकी सरकार कार्रवाई कर सकती है, नहीं कर सकती?
देखिए, सरकार के प्रतिनिधि के रूप में अगर आप मुझसे पूछ रहे हैं तो सरकार ने अपना रवैया स्पष्ट किया है, किसी भी निर्दोष के खिलाफ में कोई कार्रवाई नहीं होगी, लेकिन जो संपत्ति को नुकसान पहुंचा रहा होगा, संपत्तियों को लूट रहा होगा, उनमें आग लगा रहा होगा, तो जैसा माननीय न्यायालय के निर्णय समय समय पर आए हैं, उनकी संपत्तियों से वसूली की जाएगी, उनके खिलाफ कार्रवाई होगी।
सर, जो रैली अब निकाली जा रही है, अगर वो संशोधन लाने से पहले निकाली जाती तो क्या नहीं, आपको नहीं लगता कि जो संपत्ति का नुकसान हुआ है वो ना होता?
देखिए, अब ये हम भविष्य के गर्त में ये नहीं होता तो ये हो जाता, ये नहीं होता ये हो जाता, नहीं कह सकते, लेकिन निश्चित रूप में आज इसकी आवश्यकता महसूस हुई और इस प्रकार से कहा जा रहा है।
सर छपाक जैसे सर छपाक जैसे गंभीर मुद्दों पर राजनीति हो रही, किस तरीके से देखते हैं?
छपाक
सर, मूवी आ रही है जिसको लक्ष्मी के ऊपर एक जो एसिड पीड़िता है उसको लेकर एक मूवी बनाई गई छपाक, जिसकी अभिनेत्री रही है दीपिका पादुकोण,
एक महिला अभिनेत्री है, वो जे एन यू गई थी।
एक हाथ हाथ दिलीप भैया, दिलीप भैया थोड़ा
वो अभी हाल ही में गई थी जे एन यू, उसको लेकर राजनीति गरमाई हुई है।
देखिए, उस विषय को उस विषय को इस विषय से क्यों जोड़ रहे हैं?
सर, एक बिल्कुल हट के सवाल है, आप मंत्री हैं, चार महीने से वेतन नहीं
आप आईडी ले रहे हैं, आईडी ले रहे हैं।
और किसी भी अभिनेत्री को या उनको कंट्रोवर्सी से बचना चाहिए।
मिला है माध्यमिक के राजकीय जो शिक्षक हैं।
प्रियंका गांधी गई थी, लेकिन
सर प्रियंका गांधी
सर
एसिड एसिड अटैक वाले से नहीं मुलाकात किया उन्होंने और उनसे मुलाकात किया।
जी,
सर आप जिस विभाग के मंत्री हैं उस विभाग के माध्यमिक जो राजकीय विद्यालय के शिक्षक है, चार महीने से वेतन नहीं मिल पा रहा है।
प्रियंका गांधी बनारस बनारस गई हैं, वहां प्रधानमंत्री
सर
अगर कहीं ऐसी बात होगी पर्टिकुलर मैं नहीं जान रहा हूँ, ये
सर
सर आप जिस पूरे
केस
बनारस में प्रियंका
चार
अगर कहीं होगा तो
गांधी
महीने से पूरे
कार्रवाई होगी।
सर बनारस।
प्रदेश में वेतन नहीं जा रहा।